हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं रिक्की और हमारे YouTube channel Nirmala nirwan classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो physics चल रहा है और physics में हम लोग देखेंगे आज, है ना, आवेग को। किसको देखेंगे? आवेग को। संवेग संरक्षण का सिद्धांत हम लोग देख चुके थे, है ना। अब हम देखेंगे आवेग को, है ना। कंजर्वेशन ऑफ momentum हम लोग देख चुके थे। आइए आज देखते हैं आवेग को, impulse को। ये वीडियो गाइस आवेग को समझने के लिए बहुत ही पर्याप्त वीडियो है और बहुत ही बेहतरीन है। इसमें नॉलेज बहुत ज़्यादा है। अगर आप पूरा वीडियो को देखते हैं तो हम आपसे वादा करते हैं कि जीवन में कभी आपको आवेग समझ में नहीं आई ये बात कभी कहना नहीं पड़ेगा। Impulse को पूरी अच्छी तरह समझाने के लिए ये वीडियो काफ़ी है और बहुत ही ऊंचे जगहों से ये चीज़ें ली गई है ताकि जो हम जो वीडियो अपलोड करते हैं, जो हमको देखते हैं, उसको समझ में अच्छे से आए बात। आइए स्टार्ट करते हैं। क्या है गाइस impulse, आवेग क्या है? जब कोई बड़ा बल, है ना गाइस, आगे आवेग क्या है? जब कोई बड़ा बल किसी वस्तु पर थोड़े समय के लिए कार्य करता है, जब कोई बड़ा बल थोड़े समय के लिए कार्य करता है तो बल तथा समय अंतराल, है ना, बल तथा समय अंतराल के गुणनफल को, बल तथा समय अंतराल के गुणनफल को उस बल का आवेग कहते हैं, है ना, उस बल का आवेग कहते हैं। क्या बल, इसमें दो चीज है, आवेग में दो चीज है, एक तो बड़ा बल है और समय अंतराल, टाइम इंटरवल है, है ना, जिसको डेल टी बोलते हैं। क्या कर रहा है कि जब कोई बड़ा बल किसी वस्तु पर थोड़े समय के लिए कार्य करता है, बल बड़ा है और थोड़े समय के लिए कार्य करता है, तो बल तथा समय अंतराल के गुणनफल को, तो जो बड़ा बल काम किया उस बल का मान और जितना समय अंतराल के लिए वो काम किया उस समय अंतराल के गुणनफल को उस बल का आवेग कहते हैं। ठीक है ना गाइस। तो आइए यहां आवेग बराबर दिया हुआ है ना, आवेग बराबर बल गुना समय अंतराल बराबर संवेग में परिवर्तन, है ना, बल गुना समय अंतराल बराबर संवेग में परिवर्तन। आपने अगले दिन अगली वीडियो में पढ़ा था P बराबर mv, अर्थात ये जो था संवेग बराबर द्रव्यमान गुना वेग, अर्थात मास इंटू वेलोसिटी होता था। और यहां पर क्या हो गया, बल तथा समय अंतराल, तो इसमें क्या होगा, force और टाइम इंटरवल, अर्थात कि अगर दिया आपको impulse, impulse को गाइस हम लोग टो से डिनोट करते हैं, टो से, तो टो बराबर क्या होगा, एफ इंटू, है ना, बल इंटू टाइम इंटरवल, तो समय को टी से, लेकिन अगर टाइम इंटरवल है तो इसको डेल टी से, है ना, डेल का अर्थ होता है इंटरवल, तो ये हो गया, है ना, टो बराबर एफ इंटू डेल टी। तो यह फॉर्मूला हो गया किसका, आवेग का। आवेग को डिनोट करते हैं टो से, इसलिए टो बराबर एफ इंटू डेल्टा टी लिखते हैं। तो आवेग बराबर बल गुना समय अंतराल अर्थात संवेग में परिवर्तन। संवेग में परिवर्तन, आपने Newton का सेकेंड लॉ भी देखा होगा गाइस, है ना, संवेग में परिवर्तन की दर बल के सीधा समानुपाती होता है, तो यह भी Newton का सेकेंड लॉ भी संवेग में परिवर्तन को ही कहता है। तो यहां पर आप जो समझने वाला बात है आवेग में, तो बल और समय अंतराल के गुणनफल को आवेग कहते हैं, बल और समय अंतराल के गुणनफल को आवेग कहते हैं। सही डिफिनेशन यही है, बल और समय अंतराल के गुणनफल को आवेग कहते हैं। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, अब एक बात सोचने वाली है कि बल और समय अंतराल, तो आप बोलचाल की भाषा में नहीं पढ़ते हैं कि एक वेग एक आवेग से आया। आवेग मतलब क्या, वह एक मान लीजिए कोई क्रिया हो रही है आराम से, एटेंडम उसमें जो है बहुत बड़ा बल काम करेगा और कुछ समय अंतराल, कुछ टाइम इंटरवल के लिए काम करेगा, तो दोनों का जो गुणनफल होगा हम लोग उसको क्या बोलेंगे, आवेग बोलेंगे। आइए देखते हैं आवेग, या दूसरे भाषा में देखिए, या जब किसी वस्तु पर, है ना गाइस, जब किसी वस्तु पर बल लगाया जाता है तो इसके कारण वस्तु के संवेग में परिवर्तन होता है। जब बल लगाएंगे तो संवेग में परिवर्तन होना स्वाभाविक है। देखिए क्या कर रहा है, जब किसी वस्तु पर बल लगाया जाता है तो इसके कारण वस्तु के संवेग में परिवर्तन होता है। इसके अलावा भी एक सेकंड देखिए क्या कर रहा है, जब कोई बड़ा परिवर्तन अत्यल्प समय में घटित होता है, जब कोई बड़ा परिवर्तन अत्यल्प समय में मतलब बहुत ही कम समय में घटित होता है, जब कोई बड़ा परिवर्तन बहुत कम समय में घटित होता है, जैसे क्रिकेट की गेंद पर बल्ले का बल, क्रिकेट की गेंद पर जो बल्ले का बल लगता है एक दो तीन सेकंड में लग जाता है, तो वही कह रहा है कि कम कम समय अंतराल के लिए बड़ा बल जब लगे तो दोनों के गुणनफल को हम लोग आवेग कहेंगे, है ना। जब कोई बड़ा परिवर्तन अत्यल्प समय में घटित घटित होता है, जैसे क्रिकेट के गेंद पर बल्ले का बल, उस स्थिति में आवेग की बात की जाती है। उस स्थिति में किसकी बात की जाती है, आवेग की बात की जाती है। और आवेग की बात कहां कहां की जाएगी, जहां जहां एक बड़ा बल एक छोटे टाइम इंटरवल के लिए काम करेगा या बड़ा बल कुछ समय अंतराल के लिए काम करेगा, पूरे निकाय में काम नहीं करेगा, कुछ समय अंतराल के लिए काम करेगा, वहां वहां आवेग की बात होगी, वहां वहां impulse की चर्चा होगी, क्योंकि उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, impulse बोलते हैं। एक बड़ा बल कुछ समय अंतराल के लिए काम करे तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आवेग कहते हैं। आगे देखते हैं गाइस, एक छोटा बल है ना अधिक समय तक लगाकर अथवा एक बड़ा बल, एक छोटा बल अधिक समय तक लगाकर अथवा एक बड़ा बल कम समय तक लगाकर बराबर मात्रा में संवेग परिवर्तन प्राप्त किया जा सकता है। कह रहा है एक बड़ा बल को लगाएं तो कम समय के लिए और एक छोटा बल को लगाएं तो अधिक समय के लिए लगाकर क्या करते हैं, बराबर मात्रा में, दोनों से बराबर मात्रा में संवेग अर्थात पी जिसको बोलते हैं, दोनों से बराबर मात्रा में संवेग परिवर्तन किया जा सकता है। इसलिए संवेग परिवर्तन की दृष्टि से केवल बल का महत्व न होकर बल का समय के सा, सापेक्ष समाकलन अर्थात आवेग का महत्व है। इसलिए क्या होता है कि जब आप बड़ा बल को छोटे समय के लिए काम करवा रहे हैं और छोटा बल लंबे समय तक करवा रहे हैं तो दोनों में है ना संवेग परिवर्तन की दर क्या होगी, संवेग परिवर्तन प्राप्त किया सकता है ना, अथवा एक बड़ा बल कम समय तक लगाकर बराबर मात्रा में संवेग परिवर्तन किया जा सकता है। आगे देखते हैं गाइस, आवेग टक्करों के विश्लेषण में बहुत अहम होता है। जब कॉलिजन होता है, जब हम लोग कॉलिजन चैप्टर पढ़ेंगे, टक्कर पढ़ेंगे, तो कॉलिजन में क्या होता है, दो वस्तु जब आपस में टकराती है, मान लीजिए वस्तु ए है और वस्तु बी है, बी है, तो टकराने के संदर्भ में वही कर रहा है, आवेग टक्कर के विश्लेषण में बहुत अहम होता है। जब हम लोग टक्कर का विश्लेषण करते हैं, कैसे आई बॉडी और कैसे टकराया, फिर कैसे हुआ, ये जो पहले का, फिर टकराने के समय का और टकराने के बाद का, इस आकलन के लिए, इसके विश्लेषण के लिए हम लोग आवेग को पढ़ते हैं। आवेग का वहां पर यूज होता है। वही कह रहा है आवेग टक्करों के विश्लेषण में बहुत अहम है। आगे देखते हैं, आवेग एक सदिश राशि है। क्योंकि बल लगता है तो बल सदिश है, अगर बल गुना टाइम इंटरवल हो रहा है, है ना, force into del T, अर्थात बल गुना टाइम इंटरवल हो रहा है गाइस, तो यह स्वाभाविक है कि यह एक सदिश राशि होगा क्योंकि बल एक सदिश राशि है। आवेग एक सदिश राशि है, इसका मात्रक Newton सेकेंड होता है। आवेग का मात्रक क्या होता है, Newton सेकेंड होता है। स्वाभाविक बात है, बल का Newton होगा और डेल्टा टी का सेकेंड होगा, तो बल इंटू सेकेंड, बल in time into interval, force into time interval, तो Newton सेकेंड होगा। तथा इसकी दिशा वही होती है जो बल की दिशा होती है, जो बल की दिशा होती है, अर्थात यही ना, आवेग का दिशा वही होगा जो बल की दिशा होगी, ठीक है। क्योंकि बल एक डायरेक्शन में होगा तो आवेग भी उसी डायरेक्शन में होगा, यानी कि बल इधर लगा तो आवेग भी ऐसा नहीं हो सकता। चलिए अब है गाइज, यहां यहां तक तो हम लोग यह समझ रहे थे कि हम लोग आवेग किसको बोलते बोलते हैं, तो यहां तक आवेग का मतलब तो समझ में आ गया। आवेग क्या होता है, जो एक बल कुछ समय अंतराल के लिए, है ना, एक बल कुछ समय अंतराल के लिए जिस निकाय पर लगाया जाता है, तो उस उसके गुणनफल को, उस बल को और जितना समय तक वह बल लगा है उस दोनों के गुणनफल को हम लोग आवेग कहते हैं। बात क्या होता है, कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाने के लिए आपको चीजों को समझना होगा। अगर आप आवेग को समझ रहे हैं, पूरी अच्छी तरह से आवेग को समझ लिया है आपने, तो फिर क्वेश्चन कितना भी घुमा दे, कितना भी चकरा दे, आप उसका सॉल्यूशन दे सकते हैं। इसलिए हम वीडियो में जो मूल चीज होता है हम उस पर ज्यादा फोकस करते हैं कि आवेग होता क्या है या संवेग क्या होता है, जो भी चीज हम पढ़ाते हैं उसमें जो मूल बात है वह समझ में आ जाना चाहिए, फिर क्वेश्चन कितना भी घुमाए तो आप बना लेंगे। चलिए आगे देखते हैं क्या है। आवेग एक सदस्य हो गया गाइस। आगे देखते हैं, यदि कोई बल F, यदि कोई बल F किसी वस्तु पर अत्य, है ना, अल्प समय अंतराल डेल्टा टी के लिए लगाया जाता है, यदि कोई बल F किसी वस्तु पर, है ना, अल्प समय अंतराल अर्थात डेल्टा टी के लिए लगाया जाता है, तो बल का आवेग, तो बल का आवेग बराबर, है ना, इसको बोलते हैं टो, वेक्टर टो बराबर vector F into delta T, अर्थात बल गुना समय अंतराल। केवल परिमाण लेने पर, अगर यह तो वेक्टर में लिया हमने, अगर सिर्फ परिमाण लेंगे तो क्या हुआ, टो बराबर force into delta T, tau बराबर क्या हुआ guys, force into delta T. आपने यहां भी पढ़ चुका है, टो बराबर force into delta T. आगे देखिए, एस आई मात्रक तो Newton सेकंड आप जान ही गए, force होगा तो Newton सेकंड हो गया। विमीय सूत्र, यहाँ डायमेंशनल फार्मूला दिया है M L T minus two. Guys M L T minus two जो होता है यह force का डायमेंशनल फार्मूला है, और इसमें एक सेकेंड सेकेंड टाइम इंटरवल लगा दिया तो इसको एक टी से मल्टीप्लाई कर दिए। यहाँ माइनस टू था, यहाँ मान लीजिए पावर वन है तो माइनस टू और वन सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, M L T minus one होगा। तो M L T minus one क्या हो गया, M L T minus two, यह आवेग का जो है आपका डायमेंशनल फार्मूला विमीय सूत्र M L T minus one हो गया। अब देखिए संवेग एवं आवेग के विमीय सूत्र समान होते हैं। संवेग का और आवेग का दोनों का विमीय सूत्र क्या होता है गाइस? सेम होता है, है ना। संवेग का जो जो होता है वही आवेग का भी डायमेंशनल फार्मूला होता है, दोनों का सेम होता है। चूंकि बल का आवेग बराबर संवेग में परिवर्तन, है ना, बल का आवेग बराबर क्या होता है? संवेग में परिवर्तन। देखिए तो F F into delta T, आप कह सकते हैं guys F into delta T को आप आवेग बोल सकते हैं। तो आवेग F बराबर F into delta T बराबर डेल्टा P, P का मतलब आप जानते हैं संवेग होता है, संवेग को हम लोग P से डिनोट करते हैं, मोमेंटम को। तो वही कह रहा है कि बल का आवेग बराबर क्या होता है? संवेग में परिवर्तन, है ना, बल का आवेग बराबर संवेग में परिवर्तन होता है। तो यहाँ F जो हो गया यह बल हो गया और गुना डेल्टा T, तो यह इतना सा को आवेग, इतना सा को तो आवेग डिनोट कर रहा है, F गुना डेल्टा T आवेग बराबर क्या हो गया? संवेग में परिवर्तन अर्थात डेल्टा P, या F बराबर यहां से जो F को निकालेंगे तो ये डेल्टा P क्या होगा? डेल्टा P बटे डेल्टा T हो जाएगा। तो F बराबर ये जो डेल्टा P था संवेग में परिवर्तन बटे समय अंतराल, F बराबर डेल्टा P बटे डेल्टा T। अब जो यह निकल गया गाइज F बराबर डेल्टा P बटे डेल्टा T, यह बहुत ही आवश्यक चीज है, बहुत ही। F बराबर डेल्टा P बटे डेल्टा T, Newton के दूसरे गति नियम से बल संवेग में परिवर्तन की दर के बराबर होता है। यहां पर यह भी बता दिया कि Newton का जो सेकेंड लॉ कहता है ना कि किसी वस्तु पर लगाए गए संवेग जो होता है, संवेग में परिवर्तन की दर उस पर लगाए गए बल के सीधा समानुपाती होता है। तो यहां पर Newton के दूसरे गति नियम से भी यह बात मालूम होती है कि बल जो है वह संवेग में परिवर्तन की दर है। तो यह संवेग हो गया और उसमें परिवर्तन की दर, तो F बराबर डेल्टा P बटे डेल्टा T है ना गाइस, इसको साफ लिखते हैं F बराबर डेल्टा P या डेल P बटे डेल T हो गया। यह बल का डेफिनेशन निकला आवेग से। अब देखिए गाइज यहां पर एक दो तीन चार क्वेश्चन दिया गया है। इस क्वेश्चन को बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत इंटरेस्टेड क्वेश्चन है। अगर आप इसको समझ लीजिएगा तो आवेग को अच्छी तरह समझ लीजिएगा, और अगर आवेग को समझ लीजिएगा तो इसका आंसर भी अच्छी तरह समझ लीजिएगा। क्वेश्चन क्या है, क्रिकेट के खेल में तेजी से आती हुई गेंद को कैच करते समय, है ना, कैच करते समय खिलाड़ी अपने हाथ पीछे की ओर खींच लेता है, क्यों? दूसरा है, सर्कस के कलाकार मोटे जालीदार गद्दों पर कूदते हैं, क्यों? मोटे जालीदार गद्दों पर कूदते हैं क्यों? तीसरा क्वेश्चन है, कुछ ऊंचाई से कूदने पर पक्के फर्श की तुलना में कच्चे फर्श पर चोट कम लगती है। जो पक्का फर्श है उसकी तुलना में कच्चे पर कूदते हैं तो चोट कम लगती है। और आगे है, कांच या मिट्टी के बर्तन पक्के फर्श पर गिरते ही टूट जाते हैं। वह जब पक्का फर्श पर गिरता है तो टूट जाता है, पर कच्चे फर्श पर नहीं टूटते, क्यों? तो अब हम लोग गाइस इसका सॉल्यूशन देखेंगे और एक एक करके अच्छे से देखेंगे।
ठीक है पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्रिकेट के खेल में तेजी से आती हुई गेंद को कैच करते समय खिलाड़ी खिलाड़ी अपने हाथों को पीछे की ओर खींच लेता है क्यों? तो आज इस, इसको पहले देखेंगे कि क्रिकेट के खेल में जो है आता है बॉल, कैच जब खिलाड़ी करता है तो कैच लेते समय अपना हाथ पीछे की ओर खींच लेता है। तो वही कह रहा है पीछे की ओर खींच लेता है क्यों? तो यहाँ भी आवेग का काम होता है। तो आइए इसको समझ लेते हैं क्यों। अब यहाँ पर देखिए दो फिगर है गाइस, ये मान लीजिए फिगर नंबर फर्स्ट है और ये सेकेंड फिगर है। आप दोनों को समझ लेंगे अच्छी तरह से कि क्या बात है। यह जो एल टाइप से बनाया गया है ये गाइस हमारा दोनों ऐसे करके जो हम कैच लेते हैं वो पोर्शन है ऐसे करके, और इसको जब हम खींचते हैं थोड़ा ऐसे तो ये थोड़ा सा बढ़ा करके यहाँ पर ऐसे है। तो एक पोर्शन यहाँ है जब हमने बॉल जब हमारे हाथ को टच करती है, दूसरा जब हम करते समय ही ऐसे खींच लेते हैं तो ये सेकेंड पोर्शन है। तो ये फर्स्ट पोर्शन और सेकेंड पोर्शन दोनों को गौर से देखिए। यहाँ पर बॉल आया हल्का सा और इसको क्या किया, नीचे खींच लिया, यहाँ डेल्टा टी बढ़ा। यह जो लिखा गया है डेल्टा टी बढ़ा, डेल्टा टी बढ़ा, इसका अर्थ होता है कि टाइम इंटरवल। डेल्टा टी मतलब तो आप समझते ही हैं समय अंतराल को हम डेल्टा टी या डेल टी कहीं कहीं बोलता है, तो डेल टी से डिनोट करते हैं। तो यहां पर क्या हो रहा है कि टाइम इंटरवल बढ़ रहा है। मान लीजिए यहां कुछ समय पर कैच लिया तो कैच के दो तीन सेकंड बाद या एक सेकंड बाद कुछ या एक सेकंड का कोई हिस्सा हो सकता है जिसमें कि यहां से लेकर के फर्स्ट पोजीशन लेकर के सेकंड पोजीशन तक आने में लगा उसको, जैसे ऐसे आया और ऐसे हल्का किया तो ऐसे हल्का खींचते हुए किया तो ये ये सेकेंड पोर्शन है इसका। और डेल्टा टी का बता दिए कि ये समय अंतराल है, तो यहां पर दिखाया गया एक समय अंतराल बढ़ गया। फर्स्ट कंडीशन में जब हाथ लगा और जब थोड़ा सा पीछे खींचा गया तो ये क्या हुआ, कुछ टाइम इंटरवल कुछ समय बढ़ा। तो आइए इसका सॉल्यूशन देखते हैं गाइस क्या होता है। इसमें मूल रूप से होता क्या है कि जो बल होता है, समझिए गाइस, जो बल होता है, यह आपने अभी तुरंत फॉर्मूला देखा, यह बल जो है डेल पी बटे डेल टी होता है, है ना। यही समझ, इसी इसी पर सारा खेल है। ये जो हाथ पर बल लगता है इसका मान निकालते हैं हम लोग, एफ बराबर डेल पी बटे डेल टी, अर्थात फोर्स जो है संवेग में परिवर्तन की दर है, इसको हम मान लेते हैं। अब आप देखिए यहां पर हम लोग निकाले हैं ना एफ बराबर डेल पी बटे डेल टी, यहां है ना एफ बराबर डेल पी बटे डेल टी, तो यह इसी पर खेल है। क्या होता है कि जब देखिए समय जो जब हम जब हम कैच लेते हैं तो जो बॉल आता है उसको कुछ समय तक नीचे खींच लेते हैं, और कुछ समय तक खींचने के बाद क्या होता है, यह जो डेल टी है गाइज, ये डेल टी का मान बढ़ जाता है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ डेल पी या मोमेंटम कुछ है, मान लीजिए पाँच मीटर पर सेकेंड जो भी स्क्वायर है, जो भी है, खाली हम फाइव रखते हैं सिर्फ वैल्यू के लिए। अब डेल टी मान लीजिए अगर यहीं पर सीधा जैसे बॉल आया और यहीं पर हम हाथ बंद करते तो मान लीजिए कि दो सेकेंड या मान लीजिए कुछ टाइम होता, लेकिन हमने क्या किया, सटाते हुए कुछ दूर तक हाथ को खींचा तो ये क्या हो गया। अब मान लीजिए ये कंडीशन दूसरा वाला है, ये फर्स्ट कंडीशन है और ये दूसरा है कि मान लीजिए फाइव दो सेकेंड या कुछ टाइम इंटरवल ज़्यादा लगा, मान लीजिए यहाँ दो टाइम था, यहाँ चार टाइम लगा। हम यूनिट किसी का नहीं लिख रहे, सिर्फ निकालने के लिए बता रहे हैं।
तो ये जो फाइव बाई टू था ये तब का है जब सीधा हमने बॉल आया और हाथ में रोकने का प्रयास किया, इसमें चोट ज्यादा लगेगा। और ये फाइव बटे फोर ये सेकेंड कंडीशन ये वाला है जब बॉल आया और हमने थोड़ा सा खींचा, तो ये, तो इसमें गाइज क्या होता है अब बताइए, इसमें ज्यादा बल लग रहा है कि इसमें ज्यादा? फर्स्ट कंडीशन जो है इसमें ज्यादा फोर्स लग रहा है या सेकेंड कंडीशन में ज्यादा फोर्स लग रहा है? आप पाएंगे कि फर्स्ट कंडीशन में ज्यादा बल लग रहा है, ये हाथ पर ज्यादा चोट देगा, और सेकेंड कंडीशन जो है यह कम बल देगा, क्योंकि फाइव बटे टू का मान 2.5 यहाँ आ रहा है फोर्स का मान, और यहाँ फाइव बटे फोर को निकालेंगे तो फाइव बटे फोर का मान कितना हो जाएगा, ये देखिए गाइस 1.24 लगभग आएगा। तो ये जो 1.24 Newton यहाँ पर आ रहा है बल और यहाँ पर 2.5 Newton बल आ रहा है। तो अब आप बताइए कि ज्यादा कंडीशन कौन सा खतरनाक है? यही ना खतरनाक है। ये 2.5 Newton से हमारे हाथ पर चोट लगेगा और यहाँ 1.24 Newton से चोट लगेगा। इसका मतलब ये, ये कम, ये अच्छा है, मतलब कि इसमें कम चोट लगेगा और इसमें ज्यादा चोट लगेगा। तो बात यहां पर यह है कि डेल पी और डेल टी का ये काम है। अगर यदि हम जैसे यहां पर आया और हम इसको पीछे खींच लेते हैं तो डेल टी का मान बढ़ा देते हैं, हम जो समय अंतराल है बॉल को रोकने में अपने समय अंतराल को बढ़ा देते हैं, अर्थात जब बॉल को जब बॉल खींचा जाता है नीचे की तरफ तो डेल टी का मान बढ़ जाता है, और डेल टी का जब मान बढ़ेगा तो आप साफ देख रहे हैं कि डेल टी का मान जब बढ़ता है तो Newton यहां पर बल का मान क्या होता है, घटता है। गाइज आप बताइए, ये एक फ्रैक्शन में भी है, अगर यहां पर डिनोमिनेटर का मान बढ़ेगा तो यहां एफ का मान घटेगा, अगर यहां डिनोमिनेटर का मान घटेगा तो यहां एफ का मान बढ़ेगा बढ़ेगा। तो हम लोग डेल्टा टी को बढ़ाते हैं तो डेल्टा टी बढ़ने पर क्या होगा, फोर्स कम लगेगा, है ना गाइस। यहां डेल्टा टी जितना बढ़ते जितना बढ़ा देगा वह उतना कम बल अनुभव होगा, और डेल्टा टी को जितना घटा देगा, है ना, समय अंतराल को, जैसे यहां पर एक समय अंतराल मान लीजिए इस पॉइंट पर था, अगर इसी पॉइंट पर रोक लेता हाथ को तो और ज्यादा चोट लगती, क्योंकि समय अंतराल उतना ज्यादा नहीं घटा जितना कि इतना पर घट रहा था। तो क्या होता है कि डेल्टा टी का मान ज्यों ज्यों हम बढ़ाते जाएंगे त्यों त्यों फोर्स घटता जाएगा, और डेल्टा टी अर्थात समय अंतराल को ज्यों ज्यों हम घटाते जाएंगे फोर्स का मान बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो वही गाइस इसी को समझाने के लिए यहाँ पर जो है हम आगे आगे देख लेते हैं क्या कहा गया है। आइए सॉल्यूशन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन था कि क्रिकेट के खेल में तेजी से आती हुई गेंद को कैच करते समय खिलाड़ी अपने हाथ पीछे की ओर खींच लेता है, क्यों खींच लेता है? आइए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। खिलाड़ी जब अपने हाथ को पीछे खींचता है तो वो गेंद के वेग को शून्य करने में अधिक समय लगाता है। गेंद के वेग को शून्य करने में अधिक समय लगाता है। सेंटेंस से आप क्या समझते हैं? हो सकता है ये फर्स्ट कंडीशन में ही गेंद के वेग को शून्य कर सकता था, लेकिन यहां पर नहीं किया, पीछे खींच के तब यहां पर आकर के बॉल के वेग को शून्य किया। तो जो वही कह रहा है कि खिलाड़ी जब अपने हाथ को पीछे खींचता है तो वो गेंद के वेग को शून्य करने में अधिक समय लगाता है। तो इसमें गेंद में संवेग परिवर्तन की दर कम हो जाती है। बॉल में क्या होता है, संवेग परिवर्तन, डेल्टा पी का मान क्या होता है, कम हो, जा, हो जाएगी और तेजी से तेजी से आ रही गेंद का जो प्रभाव है वो हाथ पर कम हो जाएगा। वो जो तेजी से आते हुए आते हुए बॉल का जो प्रभाव है, वो इफेक्ट है, वो कम होगा। और इसीलिए क्या होता है, क्रिकेट खिलाड़ी को हाथ में चोट नहीं लगती है। तो यहाँ पर कारण सिर्फ डेल्टा टी है कि समय अंतराल को बढ़ाना। अब समय अंतराल को बढ़ाना, कोई यहाँ पर लेकर के इतना सा खींचेगा तो उतना जो जो भी चोट लगेगा, और कोई अगर इतना सा लेकर के इतना खींच ले तो वहां पर क्या होगा, टाइम इंटरवल और भी और भी ज्यादा बढ़ जाएगा, और टाइम इंटरवल जितना ज्यादा बढ़ेगा force का मान हथेली पर उतना ही कम होगी। आगे देखते हैं, ये तो सरल भाषा में था, अब फॉर्मूला देखते हैं। Now by formula से ऐसा करने से समय अंतराल डेल्टा टी का मान बढ़ जाता है, है ना गाइस। समय अंतराल डेल्टा टी का मान बढ़ जाता है, बॉल को जब हम पीछे खींचते हैं डेल्टा टी का मान बढ़ जाता है, क्योंकि वेग को शून्य करने में, है ना गाइस, वेग को शून्य करने में अधिक समय लगता है। वेग को जो बॉल की जो बॉल की जो वेग है उसको शून्य करने में अधिक समय लगाते हैं जब हम पीछे की ओर खींचते हैं, शून्य करने में अधिक समय लगता है तो संवेग परिवर्तन की दर कम हो जाएगी। पीछे जो खींचेंगे समय लेट के साथ समय अंतराल बढ़ा करके, तो वहां पर क्या होगी, संवेग परिवर्तन की दर कम हो जाएगी, क्योंकि डेल्टा टी बढ़ेगा तो delta P upon delta T का मान कम हो जाएगा। अगर डेल्टा टी का मान बढ़ाते जाएंगे तो ये delta P upon delta T का मान घटता जाएगा। यहां देखिए पांच बटे दो रखे थे तो ढाई निकल रहा था, है ना गाइस, टू पॉइंट फाइव निकल रहा था, और जब फाइव बटे फोर रखे तो कितना निकला, वन पॉइंट टू फोर निकला। तो इस तरह में क्या होता है कि डेल्टा टी का मान जो जो बढ़ाते जाएंगे force का मान उतना घटता जाएगा। तो वही कह रहा है, है ना, दर कम हो जाएगी क्योंकि डेल्टा टी बढ़ेगा तो delta P upon delta T का मान कम हो जाएगा और इससे एफ का मान भी कम हो जाएगा। और इससे क्या होगा, जब इसका मान कम हो जाएगा, पूरा ये पॉइंट इसका पूरी वैल्यू कम हो जाएगी, स्वाभाविक है एफ का मान कम जाएगा, एफ का मान कम हो जाएगा। जब एफ का मान कम हो जाएगा तो खिलाड़ी के हाथों को खिलाड़ी के हाथों को चोट कम लगेगी। तो क्या होगा, खिलाड़ी के हाथों को चोट कम लगेगी। तो गाइज यह आवेग के ही कारण था कि डेल्टा टी को बढ़ाते जाइए और force का मान घटता जाएगा, और डेल्टा टी को बढ़ाते जाइए तो आपका force का मान बढ़ते जाएगा। समय अंतराल को बढ़ा दीजिए, बॉल उधर से आ रहा है आप ही इधर से ऐसे कर दीजिए, पूरा पूरा आप, आप अपनी तरफ से ही आप बढ़ा दें पूरा डेल्टा टी को, तो ये क्या हो जाएगा, आपको चोट और ज़्यादा लगेगी। और अगर आप पीछे की तरफ जितना रफ्तार से कीजिएगा, समय अंतराल को जितना बढ़ाइएगा डेल्टा टी को, उतना ही कम force लगेगा। यह तो था क्रिकेट के खेल में तेजी से गेंद आती हुई गेंद को कैच करते समय खिलाड़ी अपने हाथ पीछे की ओर खींचता था, क्यों। अब दूसरा क्वेश्चन है गाइस, दूसरा है सर्कस के कलाकार मोटे जालीदार गद्दों पर कूदते हैं, क्यों? मोटे जालीदार गद्दों पर कूदते हैं। यह मान लीजिए कोई मोटा जो है जालीदार गद्दा है, इस पर कूदते हैं क्यों, है ना। सर्कस कलाकार मोटे जालीदार गद्दों पर कूदते हैं क्यों? इसमें भी वही कंडीशन है। यह जो कूदने, यह जो कूदता है, मान लीजिए यहां मोटा जालीदार गद्दा नहीं रहेगा, यहां पर मान लीजिए एक फर्श है, पक्की का फर्श है गाइस, समझिएगा बात को, यह एक फर्श है और यह मान लीजिए एक गद्दा है, है ना। अगर गद्दा पर गिरेगा तो चोट कम लगेगा और फर्श पर गिरेगा तो इतना चोट लगेगा कि हो सकता है पैर हाथ भी टूट जाए। इसमें होता क्या है गाइस, समझने वाली बात यहाँ पर क्या होती है, इसमें भी जो गद्दा पर जो संपर्क में आता है आदमी, तो यहाँ जो F बराबर वही वही कंडीशन है कि डेल पी बटे जो डेल टी है गाइज, इसमें डेल टी समय अंतराल को बढ़ा देता है। यहाँ पर जो कूदा तो फिर सतह तक आने में कुछ समय अंतराल बढ़ जाता है और इससे कारण जब समय अंतराल बढ़ जाएगा, ये जब ग्रेटर होगा, है ना, डेल्टा टी का जब मान बढ़ता जाएगा तो फोर्स का मान कमता जाएगा। इसलिए जितना ज्यादा, और इसमें एक गद्दा और लगा दिए गाइज, मान लीजिए एक गद्दा और लगा दिए, दो गद्दा लग जाएगा, समय अंतराल और भी ज्यादा, इसका समय अंतराल जो है और भी बढ़ जाएगा और ज्यादा समय अंतराल होगा तो फोर्स का मान घट जाएगा और चोट एकदम नहीं लगेगी। तो ये ये अब मान लीजिए दो गद्दा था, एक गद्दा और लगा देते हैं इस पे, अब क्या होगा, अब तो डेल्टा टी का मान और ज्यादा बढ़ गया। यहां पर गाइस जो समय यहां पर कूदता था और यहां तक जो फर्श तक आने में लगता था, तो यह डेल्टा टी का मान बहुत ज्यादा बढ़ा दिए हम, तो क्या हो गया, फोर्स का मान बहुत ज्यादा कम हो जाएगा और आदमी को कम चोट लगेगी। तो यह स्वाभाविक बात है कि जब जब भी हम लोग कूदते हैं तो नीचे कोई गद्दा उद्दा लगा करके तब, या फिर आप फौज में जो ट्रेनिंग दी जाती है शुरू शुरू में तो टाइगर जंप वगैरह जो दिलवाया जाता है तो क्या होता है, गद्दा गद्दा लगा देता है ताकि कम चोट लगे। उससे क्या होता है, वो डेल्टा टी का मान को कम करता है और एफ का मान स्वतः कम हो जाता है। तो ये गाइस था, इसलिए सर्कस के कलाकार को ज्यादा गद्दों पर कूदाया जाता है। आगे देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या है, कुछ ऊंचाई से कूदने पर पक्के फर्श की तुलना में कच्चे फर्श पर चोट कम लगती है, है ना, पक्के फर्श की तुलना में कच्चे फर्श पर चोट कम लगती है। तो आइए गाइस इसको भी देख लेते हैं कि पक्के फर्श पर चोट ज़्यादा क्यों लगती है और कच्चे फर्श पर चोट कम क्यों लगती है। तो यह भी वही वही कंडीशन होता है गाइस, इसमें भी बात वही समझने वाली है। एफ बराबर डेल्टा पी बटे डेल्टा टी, इस बात को समझें, डेल्टा पी बटे डेल्टा टी क्या होता है, एफ एफ बराबर जो है डेल्टा पी, संवेग में परिवर्तन की जो जो डेल्टा पी होता है वह संवेग परिवर्तन है और जो डेल्टा टी है वह समय में परिवर्तन है। तो आइए देखते हैं, कुछ ऊंचाई से कूदने पर मान लीजिए कोई हाइट है, यहां से कूदा जा रहा है और यहां पर जो है ये एक फर्श है गाइज और यह जो है एक यह कच्चा फर्श है, यह कच्चा फर्श है और यह एक पक्का फर्श है या पक्की का फर्श है। तो अब हम कूद रहे हैं यहां से, है ना, यहां से कूद रहे हैं। अगर पक्की फर्श पर कूदेंगे गाइज, यहां से सीधा यहां कूद जाएंगे तो क्या होगा, इस इसके कूद, यहां पर कूदने में क्या होगा, हमको चोट लगेगी, यहां पर फोर्स का मान ज्यादा अनुभव होगा क्योंकि, और देखिए कच्चा में क्या होगा, जैसे कच्चा है तो कच्चा का जो फर्श होता है यह थोड़ा गीला, मतलब जितना ज़्यादा जितना जितना कि इसका फर्श कठोर है उतना कठोर इसका फर्श नहीं होता है। तो यहाँ पर जो जो हमारा बॉडी जब फर्श के संपर्क में आएगा तो यहाँ पर आने के साथ ही क्या होगा, इसका टाइम इंटरवल कुछ बढ़ जाएगा, है ना, कूदने का इसका टाइम इंटरवल कुछ बढ़ जाएगा, अर्थात डेल्टा पी डेल्टा टी का जो मान होगा वह बड़ा होगा और यहाँ जो डेल्टा टी समय अंतराल है यह छोटा होगा, क्योंकि जैसे ही आपका बॉडी यहाँ पर इसके इसके संपर्क में आएगा तो ना तो कहीं धसेगा ना तो कुछ होगा। और इसमें क्या होगा, जैसे आप कूदेंगे तो हो सकता है हल्का धस, धसे ना भी पक, मिट्टी का हो या पक्की का हो तो पक्की की अपेक्षा जो मिट्टी में है डेल्टा टी ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ पर समांतराल जो टकराने कॉलिजन का है यह समांतराल ज़्यादा होता है और डेल्टा टी का मान बढ़ेगा तो आप जानते हैं force का मान घट जाएगा। और यहाँ पर क्या होगा, डेल्टा टी का मान बहुत समय अंतराल नहीं घटेगा, जैसे ही आप आएंगे ठन से चोट लगेगा यहाँ सब संपर्क में। इससे क्या होता है कि यहाँ पर डेल्टा टी का मान जो है इसके इसके बनिस्पत कम है, है ना, डेल्टा टी का मान कम है। और डेल्टा टी का मान जब कम होगा तो बल का मान बढ़ेगा गाइस, डेल्टा टी कम होगा तो बल का मान बढ़ेगा और चोट आपको ज्यादा लगेगी। लेकिन जब आप कच्ची पर और इसके इसके बनिस्पत और एक, एक ले लें, एक कंडीशन हम और ले सकते हैं गाइस कि मान लीजिए यह भी एक कच्ची भूमि है, है ना, यहाँ भी हम कूदते हैं, यह एक दलदली भूमि है, ऐसा दलदल भूमि है जहां हम धंसने का चांस होता है, मान लीजिए ऐसा कंडीशन में है, तो इसमें जो डेल्टा टी होगा इसका डेल्टा टी समय अंतराल और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। बॉडी जो हमारा इस इसके कॉन्टैक्ट में आएगा तो और भी लंबे समय तक में थोड़ा धंसेगा, तो यहाँ टाइम इंटरवल क्या हो गया, बढ़ गया, डेल्टा टी का मान बढ़ जाएगा। और इसमें क्या होगा, डेल्टा टी बढ़ेगा तो force का मान घट जाएगा और हमको चोट और भी कम लगेगी, मिट्टी की अपेक्षा भी कम चोट लगेगी। यह हम मान लेते हैं यह दलदल भूमि है और यह मान लेते हैं मिट्टी है और यह पक्की है। तो यह ऐसा कंडीशन है कि कुछ ऊंचाई से कूदने पर पक्के फर्श की तुलना में कच्चे फर्श पर जो है चोट कम लगती है। आगे देखते हैं, कांच या मिट्टी के बर्तन, कांच या मिट्टी के बर्तन पक्के फर्श पर गिरते ही टूट जाते हैं पर कच्चे फर्श पर नहीं टूटते, क्यों? वही कंडीशन है, कोई भी कप है या मिट्टी का कोई बर्तन है गाइस, तो यह क्या होगा आपका, कच्चे फर्श पर जल्दी नहीं टूटता है जबकि पक्के फर्श पर तुरंत ही टूट जाता है। यह मान लीजिए कोई कप है, इसको जब कच्चे पर गिराइएगा तो यहाँ मान लीजिए वही जो कंडीशन आदमी के साथ था वही कंडीशन कप के साथ है। यह हो गया आपका पक्की और यह हो गया आपका कच्ची। यहाँ से गिरेगा पक्की पर तो यहाँ पर जो डेल्टा टी का मान होगा, समय अंतराल का मान कम होगा, और जो यहाँ पर गिरेगा कच्ची में तो यहाँ बॉडी कॉन्टैक्ट में आते ही जो है डेल्टा टी का मान समय अंतराल कुछ बढ़ जाएगा, संपर्क में आते ही डेल्टा टी का मान बढ़ेगा, मतलब कच्ची में कुछ धंसने का चांस है, धंसेगा तो नहीं मिट्टी में, पर इसके इसके पक्की के बनिस्पत कुछ ना कुछ थोड़ा सा भी जरूर टेंस ये चेंज होगा। और यहाँ पर जो डेल्टा टी का मान होगा वो ज़्यादा होगा कॉन्टैक्ट पर, ये इसके बनिस्पत पक्की के बनिस्पत कच्ची में डेल्टा टी का मान ग्रेटर होगा, और यहाँ पर जो पक्की है डेल्टा टी का मान थोड़ा सा उससे कम होगा, इसलिए पक्की पर जाते ही टूट जाएगा और कच्ची में जाकर के नहीं टूटेगा, क्योंकि डेल्टा टी का मान बढ़ेगा तो कप पर लगने वाले force का मान घटेगा, और जब डेल्टा टी का मान बढ़ेगा, है ना, डेल्टा टी का मान बढ़ेगा तो कप पर लगने वाले force का मान घटेगा। यही चीज कच्ची में होगा कि डेल्टा टी बढ़ेगा और इसका मान, force का मान घटेगा, और इसलिए कप नहीं टूटता है और यहाँ पर कप टूट जाता है। तो गाइज आज बस इतना ही आवेग चल रहा था और आज हम लोगों ने आवेग को अच्छे से समझा। मैं जो भी टॉपिक लाऊंगा अगर उसको जानूंगा तो मैं बहुत ही ढंग से और अच्छे, अच्छे से मतलब जो है बात को, कॉन्सेप्ट को देने का प्रयास करता हूं कि कोई ऐसा नहीं हो कि वीडियो देखे और कुछ समझ में नहीं आया, ऐसा नहीं है। अगर आप वीडियो मेरी लंबी हो जाती है, ये मैं चाहता हूं कि कम करूं, लेकिन क्या करूं, समझाने के क्रम में वो लंबा हो ही जाता है। धन्यवाद, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.